Hello everyone, welcome you all in GDC. मैं गौतम कुमार। आज हम लोग जिला परिषद फार्मासिस्ट 2023 जो कुल पद 540 है MAHARASHTRA में, उसके PHARMACOLOGY के क्वेश्चन सीरीज में है पार्ट नंबर 9 में। It mean इससे पहले हम लोग टोटल पार्ट 8 आ, तक कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें we have solve around 160 questions because in each part we have solve 20 questions, है ना। तो टोटल आज भी टोटल 20 क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं विद their explanation. तो come to the first question. First question is source, source of aspirin is. First question है student, source of aspirin. Aspirin का सोर्स क्या है? सिंथेटिक, प्लांट, मिनरल्स और एनिमल्स। तो एस्पिरिन अगर देखा जाए स्टूडेंट तो ये सिंथेटिक ड्रग होते हैं। क्या होते हैं भाई? तो ये सिंथेटिक है, इनको लेबोरेटरीज के अंदर में प्रिपेयर्ड किया जाता है। That's why uh, the correct answer for this question is synthetic. Options A here is the correct answer for this questions. Come to the explanation. So, uh, aspirin is synthetic uh, drug obtained from acetyl salicylic acid. Acetyl salicylic acid से इसको ऑब्टेन किया जाता है। सिंथेटिक ड्रग है, इनको लेबोरेटरीज में क्या किया जाता है स्टूडेंट? प्रिपेयर किया जाता है। सोर्स ऑफ ड्रग की बात की जाए तो नेचुरली प्लांट से मॉर्फिन, एट्रोपिन, एनिमल से इंसुलिन, हिपैरिन, मिनरल से मैग्नीशियम सल्फेट, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड, माइक्रोब से पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन, ह्यूमन से immunoglobulin from blood, growth hormone from the anterior pituitary. Synthetic में जो नियोस्टिग्मिन, ओमेप्राजोल, केमिकल सिंथेसिस वाले जो ड्रग हैं, और बायोटेक्नोलॉजी से ड्रग हैं आपके सेल कल्चर के through urokinase from the cultured human kidney cell, hybridoma techniques, rituximab, recombinant DNA technology में ह्यूमन और इंसुलिन और टिश्यू प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर। ये आपके क्या हैं स्टूडेंट? तो ये आपके सोर्स हैं जो आपको याद रखने हैं कि किस सोर्स से कौन से ड्रग को हम ऑब्टेन्ड करते हैं। Come to the next question, true about route of drug administration. हमें ट्रू स्टेटमेंट सेलेक्ट करना है जो रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है। फर्स्ट स्टेटमेंट है 80% बायो अवेलेबिलिटी बाय इंट्रावेनस इंजेक्शन। नहीं, अगर हम आईवी रूट से ड्रग देंगे तो 100% बायो अवेलेबिलिटी होगा, तो that's why it is incorrect. यहाँ पे हमें करेक्ट स्टेटमेंट सर्च करना है क्योंकि ट्रू पूछा जा रहा है। Intramuscular administration need sterile technique, obvious सी बात है। पेरेंटरल प्रोडक्ट कैसा होना चाहिए? तो it should be sterile. तो इंट्रामस्कुलर भी कैसा है? पेरेंटरल प्रोडक्ट है। That's why ये स्टेटमेंट हमें क्या लग रहा है जी? ट्रू है, है ना। ये क्या है स्टेटमेंट? ट्रू है, क्योंकि जितने भी पेरेंटरल प्रोडक्ट हो, होते हैं वो सबके सब क्या होने चाहिए? तो it should be sterile. Sterile means free from micro organisms, यानी कोई माइक्रोबियल्स ग्रोथ वहां पर नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है intradermal injection produce local tissue necrosis and irritation. नहीं, ये भी फॉल्स है। And inhalational produce delayed systemic bioavailability. नहीं, इनहेलेशनल का तो बायो अवेलेबिलिटी फास्ट होता है, तो ये भी फॉल्स स्टेटमेंट। तो that's why केवल एक ट्रू स्टेटमेंट है, that is the intramuscular administration Needs sterile technique. तो options here B is the correct answer for this question. So option B here is the correct answer. Clear? चलिए, तो क्या करा, intramuscular injection require a puncture to be made, thus requiring sterile environment and procedure to minimize the risk of introducing pathogen into the body. Bioavailability by intravenous injection is 100%. Intradermal injection does not produce local tissue necrosis. Local tissue necrosis produce नहीं करते हैं, irritation cause नहीं करते हैं। Inhalational produce rapid systemic bioavailability. क्या कॉज करते हैं? तो रैपिड सिस्टमिक बायोअवेलेबिलिटी ये कॉज करते हैं। क्लियर? चलिए come to the next question. Parasympathomimetic drug cause. Parasympathomimetic मतलब वो ड्रग जो एसिटाइल कोलिन जैसा एक्शन देते हो, उसे हम क्या कहेंगे? पैरासिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग कहेंगे। स्टूडेंट क्या कह रहा है? तो यहाँ पर पैरासिम्पैथोमाइमेटिक क्या कॉज करते हैं? ब्रोंकोडायलेशन करेंगे? नहीं जी, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन करेंगे। तो ऑप्शन ए यहाँ पर क्या हो जाएगा? इनकरेक्ट हो जाएगा। मियोसिस, मियोसिस मतलब प्यूपिल्स में कॉन्ट्रैक्शन, यस मियोसिस कॉज करते हैं। मियोसिस क्या करते हैं? कॉज करते हैं एसिटाइल कोलिन, इसलिए पैरासिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग भी क्या करेंगे? मियोसिस कॉज करेंगे। टेकीकार्डिया करते हैं क्या? नहीं, ब्रेडिकार्डिया कॉज करते हैं। कॉन्स्टिपेशन कॉज करते हैं क्या? नहीं, ये मूवमेंट को फास्ट करते हैं, डायरिया कॉज कराएँगे। So here, uh, only B option is correct और which is related to parasympathomimetic drug और एसिटाइलकोलिन और cholinergic drug. So that's why here options B is the correct answer for this question. Is this clear? यहाँ पर क्या हो जाएगा जी? ऑप्शंस बी क्या होंगे? करेक्ट आंसर होंगे कि मियोसिस मतलब प्यूपिल में कॉन्ट्रैक्शन होना, प्यूपिल्स में क्या होना? कॉन्ट्रैक्शन कॉज करना, ये इनका क्या है? मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है। क्लियर? तो लोकेशन एंड फंक्शन की अगर बात की जाए तो क्या हो जाएगा? ऑटोनोमिक गैंग्लिया डीपोलराइजेशन कॉज करता है, एम वन रिसेप्टर, गैस्ट्रिक में हिस्टामिन रिलीज, एसिड सिक्रेशन बढ़ाएगा, सीएनएस में learning, memory, motor activity increase करेगा, एंट्रिक न्यूरॉन्स में increase the intestinal secretion, intestinal secretion को इंक्रीज करेगा, एसए नोड में hyperpolarization, decrease the rate of impulse generation, AB node में decrease velocity of the conduction, ventricle में डिक्रीज द कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी और ट्रीमर एनाल्जेसिया सीएनएस में कॉज करेगा, वाइसरल स्मूथ मसल्स कॉन्ट्रैक्शन में कॉज करेंगे, visceral and bronchial smooth muscles contraction, iris contraction of pupil, ciliary muscles में कॉन्ट्रैक्शन, एक्सोक्राइन ग्लैंड में सिक्रीशन और वैस्कुलर एंडोथेलियम में रिलीज कराएगा नाइट्रस ऑक्साइड को। ये इनके क्या है? अलग अलग रिसेप्टर हैं, जैसे कि आपका M one receptor, M two receptor, M three receptor, ये इनके लोकेशन, इनके फंक्शंस है। आप लोगों ने बहुत अच्छे से कोलिनर्जिक ड्रग में इन चीजों को क्या किया होगा स्टूडेंट, डिस्कस किया होगा। So, uh, come to the next question, which of the following Is drug of choice for belladonna poisoning. Belladonna poisoning के रूप में एट्रोपा बेलाडोना की अगर पॉइजनिंग हो जाए तो किस ड्रग को ड्रग ऑफ चॉइस के रूप में हम यूज करेंगे? फिजोस्टिग्मिन, नियोस्टिग्मिन, पायरिडोस्टिग्मिन, पायरिडोक्सिन। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे जितने भी आप ड्रग देख रहे हैं ये मैक्सिमम ड्रग क्या है जी, एंटीकोलिनस्ट्रेज ड्रग है, एंटीकोलिनस्ट्रेज ड्रग है। और एट्रोपिन क्या होता है, एंटीकोलिनर्जिक ड्रग है, इसलिए यहाँ पर एंटीकोलिनस्ट्रेज ड्रग यानी कि कोलिनर्जिक ड्रग यहाँ पर दिए जाएँगे। तो कोलिनर्जिक ड्रग ऑलमोस्ट सभी हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, फिजोस्टिग्मिन होगा इसके लिए, यानी याद रखेंगे एट्रोपा बेलाडोना में फिजोस्टिग्मिन और फिजोस्टिग्मिन की पॉइजनिंग होती है तो एट्रोपिन्स क्या होते हैं student, as a antidote use होते हैं, यानी वाइस वर्सा आपको याद रखना है दोनों के केस में। तो क्या करा था, antidote for belladonna poisoning, belladonna यानी एट्रोपा बेलाडोना की पॉइजनिंग हो या एट्रोपिन्स की पॉइजनिंग हो तो physostigmine which is the same as for the atropine, physostigmine drug यहाँ पर यूज होंगे। Physostigmine crosses the blood brain barrier, ये क्या करता है तो ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करता है एंड रिवर्सिबली इनहिबिट एंटीकोलिनस्ट्रेज, और रिवर्सिबली क्या करेगा तो एंटीकोलिनस्ट्रेज एंजाइम को इनहिबिट करेगा। Benzodiazepines are the frequently used for the sedations to control anticholinergic effect including delirium and agitation. यहाँ पर बेंजोडाइजेपिन्स को भी यूज किया जाता है लेकिन स्लोली, क्लियर। तो मेन ड्रग हमारा क्या होगा, फिजोस्टिग्मिन्स होंगे। Come to the next question, which stage of sleep is responsible for the incidence of dreams? किस केस में हम ड्रीम्स देखते हैं? इंसिडेंस ऑफ ड्रीम्स आपने पढ़ा होगा, rapid eye movement, non rapid eye movement, तो यहाँ पर वही है R E M that means rapid eye movement sleep, slow wave sleep, stage 2 non rapid eye movement sleep, all of the above. तो actually rapid eye movement sleep जो होते हैं स्टूडेंट वहां पर बेसिकली क्या होते हैं तो इंसिडेंस ऑफ ड्रीम्स देखने को मिलते हैं। तो ऑप्शंस क्या हो जाएगा, options A here is the correct answer for this questions. Clear. तो यहाँ पर स्लीप साइकिल है, स्टेज 1 में light sleep, muscles brain, stage 2 में हम कहाँ पर आते हैं, आई मूवमेंट मसल्स एक्टिविटी बंद हो जाती है, brain wave slow down, brain produce very slow delta, sleeper में भी डिसओरिएंटेड इफ वीकेंड वीकेंड। इसके बाद रैपिड आई मूवमेंट में heart breathing and blood pressure rise, body paralysed, eye movement is quick and dreams begins. Dreams begins कब होते हैं, जब हम रैपिड आई मूवमेंट्स में एंटर करते हैं, आर ई एम में एंटर करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। An, an anti hypertensive drug, क्या पूछा जा रहा है, anti hypertensive drug which is not an arteriolar vasodilator. तो an anti hypertensive drug, anti hypertensive drug की बात की जा रही है जो आर्टरीज के अंदर में वैसोडाइलेशन यानी ब्लड वेसल्स को डायलेट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं, वो कौन से हैं जी, हाइड्रेलाजिन, मिथाइल डोपा। अच्छा ऑप्शन से दिया गया मिथाइल डोपा, यहाँ पर करेक्ट आंसर आपको दिख रहा होगा ब्लू से। कभी कभी हो जाता है टाइपिंग में मिस्टेक्स। मिथाइल डोपा यहाँ पर करेक्ट आंसर याद रखेंगे, ये आर्टरीज को क्या करते हैं, डायलेट करते हैं, ठीक है।
तो मिथाइल डोपा यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो देखिए कैल्शियम चैनल ब्लॉकर में फिनाइल अल्कामिल, विरापामिल, डिल्टियाजेम में सब तो है ही। वेसोडायलेटर में आर्टरीज को कौन करता है? हाइड्रोलाजिन, मिनोक्सिडिल, डाइजोक्साइड, और आर्ट्रियोलर और वेनोडायलेटर में नाइट्रोप्रोसाइड है। क्लियर है वेसोडायलेटर के केस में। तो यहाँ पे नॉट पूछा जा रहा है, यानी कि जो नहीं है तो कौन नहीं है? मिथाइल डोपा नहीं, हाइड्रोलाजिन है, मिनोक्सिडिल है और डाइजोक्साइड है, मिथाइल डोपा ड्रग्स नहीं होते। मिथाइल डोपा क्या होते हैं सर? तो methyl dopa central sympatholytic drug है ना, ये अल्फा टू एगोनिस्ट होते हैं, ये अल्फा टू एगोनिस्ट हैं जिनको हम और क्या कहते हैं? सेंट्रल सिंपैथोलाइटिक। ये भी आपके एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग में ही यूज होते हैं, लेकिन ये आपके अल्फा टू एगोनिस्ट हैं, ठीक है। चलिए come to the next question, which of the following anti hypertensive drug is not safe in pregnancy? इनमें से कौन से ड्रग हैं एंटी हाइपरटेंसिव कैटेगरी का ड्रग है जो हाई ब्लड प्रेशर में यूज होंगे लेकिन जो प्रेगनेंसी में सेफ नहीं है? नॉट सेफ पूछा जा रहा है, नॉट सेफ इन प्रेगनेंसी, जो प्रेगनेंसी में सेफ नहीं है। तो ramipril, atenolol, methyl dopa, hydralazine, इनमें से कौन से ड्रग हैं एंटी हाइपरटेंसिव कैटेगरी के जो आपको प्रेगनेंसी में सेफ नहीं है? सो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जी रैमिप्रिल, यानी जो एसीई इनहिबिटर ड्रग होते हैं स्टूडेंट वो यूज नहीं होते हैं प्रेगनेंसी के केस में। एसीई इनहिबिटर है आपका रैमिप्रिल। कौन कौन यूज होते हैं तो ये याद रखेंगे, हाइड्रेलाजिन, निफेडिपिन, लेबिटालॉल और मिथाइल डोपा। हर न्यू लैब मेथड, ये ट्रिक से आप याद कर सकते हैं। जो प्रेगनेंसी में एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग यूज होते हैं वो क्या है जी? हाइड्रेलाजिन है, निफेडिपिन है, लेबिटालॉल है और मिथाइल डोपा है। हाइड्रेलाजिन, निफेडिपिन, लेबिटालॉल और मिथाइल डोपा, ये चार ड्रग हैं। जो ये चारों ड्रग क्या होते हैं तो ये प्रेगनेंसी के टाइम में हम क्या कर सकते हैं स्टूडेंट, यूज कर सकते हैं एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग के रूप में, और किसी भी एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग को हम प्रेगनेंसी के केस में ड्रग ऑफ चॉइस के रूप में यूज नहीं कर सकते हैं। ये पॉइंट आपको याद रखना है। Come to the next drug used in heparin overdose. Heparin एक ब्लड थिनर ड्रग है स्टूडेंट, और ये हिपैरिन का अगर ओवरडोज हो जाए तो हम कौन से ड्रग यूज करेंगे, यानी ब्लीडिंग, हिपैरिन का ओवरडोज होगा तो ब्लीडिंग बहुत ज्यादा होंगे, हेमरेजेस होंगे, तो उस केस में कौन सा ड्रग यूज किया जाएगा? प्रोटामिन सल्फेट, क्लोपिडोग्रिल, टिक्लोपिडिन और फाइलोक्विनोन। क्लोपिडोग्रिल तो ब्लड थिनर ऑलरेडी है, तो यहां पर आपका प्रोटामिन सल्फेट ड्रग क्या करेंगे स्टूडेंट, तो प्रोटामिन सल्फेट यहां पर हम क्या करेंगे, यूज करेंगे in case of heparin overdose, यानी अगर किसी पेशेंट ने हिपैरिन का बहुत ज्यादा डोज ले लिया है, ब्लड बहुत ज्यादा थिन हो चुके हैं, उस केस में हम प्रोटामिन सल्फेट ड्रग दे सकते हैं। तो despite of the low therapeutics index, protamine is the only registered antidote for the heparin. इनके थेरापेटिक्स इंडेक्स बहुत कम होता है। थेरापेटिक्स इंडेक्स मतलब इनका लीदल डोज जो आपका है वो क्या है, इनका बहुत कम है।
थेरापेटिक्स इंडेक्स में जो आपका मीडियन जो लीथल डोज होते हैं वो क्या है, कम है, तो उस कारण से इनको केवल हेपारिन के एंटीडोट के रूप में यूज करते हैं। The toxicology of protamine depend on a complex interaction of the high molecular weight. क्या करा जी, the toxicology of protamine depend on complex interaction of high molecular weight, a cationic peptide with the surface of the vasculature and the blood cells. Clear? चलिए come to the next. Which of the following is antihistaminic used in treatment of cough? क्या कह रहा जी, which of the following is antihistaminic, antihistaminic drug है used in treatment of cough. कहां पर भाई, तो ट्रीटमेंट ऑफ कफ, कफ के ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन है which of the following is antihistaminic used in treatment of cough. Cough के ट्रीटमेंट में कौन से एंटीहिस्टामिनिक ड्रग का यूज किया जाएगा, ग्लिसरीन, प्रोमिथाजिन, कोडीन, साल्ब्यूटामोल। तो एंटीहिस्टामिनिक ड्रग पूछा जा रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका प्रोमेथाजिन हो जाएगा, ग्लिसरीन तो है ही नहीं, नाइट्रोग्लिसरीन आपको वेसोडायलेटर है, कोडीन आपका ओपियोइड ड्रग है, साल्ब्यूटामोल आपका बीटा यानी एड्रीनर्जिक ब्लॉकर ड्रग्स है। यहाँ पर आपको क्या है, तो प्रोमेथाजिन एंटीहिस्टामिनिक ड्रग है जो बेसिकली कफ को सप्रेस करने में यानी कफ के ट्रीटमेंट में क्या होते हैं स्टूडेंट, यूज होते हैं। क्लियर? सो यहाँ पर देखिए दिया गया है जी, एंटीहिस्टामिनिक ड्रग में क्लोरफेनिरामिन, डाइफेनहाइड्रामिन, प्रोमिथामिन, प्रोमेथाजिन ड्रग है। पल्मोनरी रिसेप्टर्स में आपका फिनॉक्सडायाजीन है, नॉन ओपियोइड में नोस्कापिन, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन, क्लो, सिफेलो अपना क्लोफिडायनोल है, ओपियोइड में कोडीन, इथाइल मॉर्फिन, फोलकोडीन्स है, lozenges syrup, glycerin liquorice, pharyngeal demulcent में है, एक्सपेक्टोरेंट में पोटासियम सिट्रेट, आयोडाइड, गुआनाफेंसिन, टोलुबॉल्सम, बसाका अमोनियम क्लोराइड है, म्यूकोलाइटिक में ब्रोमोहेक्सिन, एम्ब्रोक्सिल, एसिटाइलसिस्टीन, कार्बोसिस्टीन्स हैं, एडजुवेंट में साल्ब्यूटामोल, टर्ब्यूटालिन्स ड्रग्स देखने को मिलते हैं। Come to the next question. All of the following statement about aprepitant are true except. Aprepitant एक ड्रग है स्टूडेंट, एप्रीपिटेंट, उससे रिलेटेड सारे स्टेटमेंट सही हैं एक्सेप्ट देन, किसी एक को छोड़कर। तो क्वेश्चन क्या है, all of the following statement about aprepitant, aprepitant से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है आर ट्रू, वो जो क्या है भाई ट्रू है, एक्सेप्ट देन यानी किसी एक को छोड़ करके। तो देखिए एप्रीपिटेंट क्या है, तो agonist at neurokinin receptor NK one, NK one receptor पर एगोनिस्ट है क्या, cross the blood brain barrier, metabolized by CYP3A4 pathway, ameliorates nausea and vomitings of chemotherapy. तो बेसिकली ये एनके वन रिसेप्टर पे एज अ एंटागोनिस्ट होते हैं। क्या होते हैं, एंटागोनिस्ट होते हैं, एगोनिस्ट नहीं होते हैं। तो दैट्स वाई यहां पर ये ऑप्शंस क्या है जी, ट्रू नहीं है, ये एक्सेप्ट एक्शन है यानी कि फॉल्स एक्शन है, और यहां पर एक्सेप्शन पूछा गया था, दैट्स वाई ये क्या होते हैं, न्यूरोकाइनिन रिसेप्टर बना आपने पढ़ा होगा, फोसाप्रिटेंट और एप्रीपिटेंट दो ड्रग आते हैं, एक फोसाप्रिटेंट भी आते हैं पिटेंट और एक क्या आता है जी, एप्रीपिटेंट। ये दोनों ड्रग आपके एंटी एमेटिक्स प्रॉपर्टी है इन दोनों के पास। क्या है स्टूडेंट, तो एंटी एमेटिक ड्रग है, यानी वोमिटिंग को क्या करता है, रोकता है। ये neurokinin receptor NK one receptor पे एज अ एंटागोनिस्ट बाइंड करता है, एगोनिस्ट बाइंड नहीं करता है। तो that's why here option A correct, क्योंकि यहाँ पर एक्सेप्शन पूछा गया था कि सभी स्टेटमेंट ट्रू है एक्सेप्ट then, तो पहले स्टेटमेंट ही गलत है, बाकी सारे स्टेटमेंट क्या हैं, ट्रू हैं। क्लियर, एप्रीपिटेंट से रिलेटेड। तो क्या कह रहा है एप्रीपिटेंट, तो aprepitant is an antiemetic substance that belong to a class of drug called substance P antagonist. Substance P antagonist के नाम से इस ड्रग को क्या करते हैं, जाने जाते हैं। The compound mediate its effect by blocking the neurokinin receptor, neurokinin one receptor को ब्लॉक करता है। Aprepitant crosses the blood brain barrier, blood brain barrier को क्रॉस करता है। Aprepitant use for the chemotherapy induced nausea and vomiting and post operative nausea and vomiting. Post operative nausea and vomiting में, नोजिया वोमिटिंग में, इन सब में यूज होते हैं। After absorption aprepitant is bound extensively to plasma protein, it is metabolized avidly primarily by hepatic CYP3A4 and is excreted in stools. ये स्टूल्स के द्वारा क्या होते हैं, बॉडी से एक्सक्रीट आउट होते हैं। क्लियर, चलिए come to the next, main function of Henle's loop. Loop of Henle's का मेन फंक्शन क्या है? नेफ्रॉन्स में आपने पढ़ा होगा, अलग अलग proximal convoluted tubule, loop of Henle's आते हैं, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल और कलेक्टिंग डक्ट आते हैं। ये आपने क्या क्या होगा, नेफ्रॉन्स पढ़े होंगे किडनीज के अंदर में। तो हेनल्स लूप का मेन काम क्या है? Passage of urine, filtration of blood, formation of urine and conservation of urine. क्या करते हैं जो लूप ऑफ हेनल्स होते हैं? फिल्ट्रेशन करते हैं ब्लड का, फॉर्मेशन करते हैं यूरिन का, कंजर्वेशन करते हैं यूरिन का, या पासेज ऑफ यूरिन। तो बेसिकली क्या करते हैं, कंजर्वेशन करते हैं। यहां पर क्या होते हैं, तो सोडियम क्लोरीन का सिम्पोर्ट होता है, एक ही डायरेक्शन में मूवमेंट होता है, रीअब्जॉर्प्शन होता है, जिसके कारण वाटर रीअब्जॉर्ब होंगे, इसलिए क्या होंगे, यूरिन कंजर्व किए जाएंगे, बचाए जाएंगे। Clear? So option here D is the correct answer. क्या करा है कि loop of Henle's conduct urine within each nephron, her nephron में यूरिन प्रेजेंट होता है। It help in recovery of water and sodium chloride from the urine. मैंने बता, क्या बताया कि वाटर और सोडियम क्लोराइड को ये क्या करता है, रीअब्सॉर्ब करवाएगा। It help in the conservation of urine, that's why ये क्या करेगा, यूरिन को कंजर्व करेगा स्टूडेंट। क्या करेगा, यूरिन को कंजर्व करेगा। Come to the next question, oxytocin is the hormones released from oxytocin and vasopressin, दो हार्मोन, एक वैसोप्रेसिन भी हार्मोन है जिसको हम एंटी डायरेटिक्स हार्मोन कहते हैं। ये दोनों हार्मोन्स कहां से जी, तो पोस्टीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी ना, एंटीरियर से तो देखो एंटीरियर से ग्रोथ हार्मोन रिलीज होते हैं, एसीटीएच यानी कि एड्रेनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन रिलीज होते हैं, फॉलिक्यूलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज होते हैं, प्रोलैक्टिन रिलीज होते हैं, गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन या आपका जीएनएच जो होता है वो रिलीज होते हैं। ये सब कहाँ से रिलीज होते हैं आपके? प्रोलैक्टिन, अपना एंटीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी से होते हैं। पोस्टीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी से क्या रिलीज होते हैं? Oxytocin and anti diuretics hormone, जिसको हम वैसोप्रेसिन कहते हैं। दैट्स वाई ऑप्शन सी यहां पर क्या होगा इस क्वेश्चन के लिए, ऑप्शन सी क्या होगा स्टूडेंट, करेक्ट आंसर होगा कि पोस्टीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी यहां पर क्या होंगे, करेक्ट आंसर होंगे oxytocin as well as anti diuretics hormone that is the vasopressin यहां से क्या होंगे, रिलीज होंगे। चलिए, तो hypothalamus makes oxytocin but posterior pituitary gland store and release it into blood stream. ठीक है, ये आपका क्या हो गया, एक्सप्लेनेशन हो गया। Come to the next question, fluoroquinolones are bactericidal. Fluoroquinolones कैसा है? तो बैक्टीरिसाइडल है, बैक्टीरिया को किल्ड करता है। ठीक है ना, दो तरह के ड्रग्स होते हैं, एक बैक्टीरियोस्टैटिक्स होते हैं स्टूडेंट और एक बैक्टीरियोसाइडल होते हैं। बैक्टीरियोस्टैटिक्स का मतलब है जो बैक्टीरिया को इनहिबिट करे, बैक्टीरिया की ग्रोथ को इनहिबिट करे। बैक्टीरिसाइडल मतलब होता है जो बैक्टीरिया को कंप्लीट रूप से किल करे। Which act on gram negative and positive both bacteria, यानी कि एक्सटेंडेड और ब्रॉड स्पेक्ट्रम ऑफ एक्टिविटी है ड्रग के पास, by the following mechanism respectively. तो फ्लोरोक्विनोलोन्स करते क्या है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है? ग्राम निगेटिव के केस में inhibiting dihydrofolate reductase and topoisomerase 2 नहीं, डाईहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज को कौन इनहिबिट करता है? तो मिथोट्रिक्सेट, पायरीमेथामिन, ट्राइमिथोप्रिम, ये प्रोगुआनिल, ये सारे ड्रग क्या हैं, डाईहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज एंजाइम को इनहिबिट करते हैं। Inhibiting DNA gyrase and topoisomerase 4, good. DNA gyrase को क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं। DNA gyrase in the case of gram negative और आपका टोपोआइसोमरेज जो हो गया ग्राम पॉजिटिव के केस में, इन दोनों को क्या करते हैं जी, इनहिबिट करते हैं, यानी ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव दोनों में डीएनए गायरेज ग्राम नेगेटिव में और टोपोआइसोमरेज फोर, फोर आपका ग्राम पॉजिटिव में क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं। तो ऑप्शंस बी यहां पर करेक्ट हो जाएगा। फ्लोरोक्विनोलोन्स में याद रखेंगे ग्राम नेगेटिव के केस में डीएनए गायरेज एंजाइम को इनहिबिट करते हैं और ग्राम पॉजिटिव के केस में टोपोआइसोमरेज 4 को इनहिबिट करते हैं, जिसके कारण सुपर कॉइलिंग हो जाती है, नेकेड डीएनए बनते हैं और बैक्टीरिया क्या हो जाता है, टेंजल्ड डीएनए के कारण क्या हो जाता है, इंफॉर्मेशन लैक कर जाता है। Clear? So here option B correct answer हो जाएगा। ठीक है, तो क्या कह रहा जी, फ्लोरोक्विनोलोन्स आर बैक्टीरिसाइडल, बैक्टीरिया को कंप्लीट रूप से किल्ड करेगा, they inhibit the bacterial enzyme DNA gyrase, ये बेसिकली डीएनए गायरेज एंजाइम को इनहिबिट करेगा, टोपोआइसोमरेज 4 को, which are required for the DNA replication and transcription, ये दोनों एंजाइम जो है वो डीएनए के रेप्लिकेशन और ट्रांसक्रिप्शन में क्या होते हैं, हेल्पफुल होते हैं। DNA gyrase in gram negative bacteria, topoisomerase 4 in gram positive bacteria, जिस कारण से क्या होगा, तो बैक्टीरियल डीएनए सिंथेसिस बंद हो जाएगी, inhibition of nicking formation, negative super coiling होगा। सुपर कॉइलिंग का मतलब जैसे मान लो ये डीएनए है, अब ये डीएनए में क्या हो जाए भाई, सुपर कॉइलिंग हो जाए, इस टाइप से कॉइलिंग हो जाए। ठीक है, तो सुपर कॉइलिंग होने के कारण क्या हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी है नेकेड डीएनए बनेगा। तो इस सुपर कॉइलिंग को निकिंग करता है, यानी कट करके इसको कॉइल को क्या करता है, ठीक करता है, सुलझाता है, नॉटिंग नहीं होने देता, गांठ नहीं बनने देता। यह किसका काम है, टोपोआइसोमरेज का, और किसका काम है, डीएनए गायरेज का। हमने ऐसा ड्रग बनाया जो इस दोनों एंजाइम को इनहिबिट कर दे ताकि सुपर कॉइलिंग बन जाए, बैक्टीरिया में टेंजल डीएनए बन जाए। सुपर कॉइलिंग बनने के कारण क्या होगा, नेकेड डीएनए, सॉरी, जो डीएनए बनेंगे वो बिना किसी काम के होंगे, बगैर किसी इंफॉर्मेशन के होंगे, यानी कि डीएनए की सिंथेसिस क्या होगी, इंपैर्ड होगी। और हम यही चाहते हैं कि बैक्टीरिया के अंदर में न्यूक्लिक एसिड की सिंथेसिस ना हो। Come to the next question. Uh, which of the following anti-cancer drug is cell cycle specific? Anti cancer drug की बात की जाए सेल साइकिल स्पेसिफिक, यानी कि एस फेज पर, जी वन फेज पर या जी टू फेज पर कौन से ड्रग या एम फेज पर कौन से ड्रग एक्ट कर रहे हैं? आईफॉस्फोमाइड, मेलफेलेन, विनब्लास्टिन, साइक्लोफॉस्फेमाइड, कौन से ड्रग हैं जो सेल साइकिल स्पेसिफिक होते हैं? एंटी कैंसर ड्रग की बात की जा रही है तो एंटी कैंसर ड्रग में विनब्लास्टिन यानी कि जो विंका कैटेगरी का ड्रग है, विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन, ये जो ड्रग होते हैं विंका कैटेगरी से, यानी विंका प्लांट्स, उनको हम क्या करते हैं, ऑब्टेंड करते हैं, है ना। विंका से हम जिनको क्या करते हैं, ऑब्टेंड करते हैं, उस प्लांट में विनब्लास्टिन, विनक्रिस्टिन होते हैं जो सेल साइकिल स्पेसिफिक है, यानी सेल साइकिल को टारगेट करते हैं। तो देखिए जी वन पे इटोपोसाइड है, cell cycle specific, cell cycle non specific platinum compound है। एस फेज पे anti metabolite that is the methotrexate, five fluorouracil, cytarabine, cytosine arabinoside, six mercaptopurine, capecitabine, paclitaxel. और नॉन सेल साइकिल स्पेसिफिक क्या है, तो अल्कलाइटिंग एजेंट में melphalan, cyclophosphamide, nitrosourea. G two phase पे topoisomerase inhibitor that is the irinotecan, etoposide, topotecan, bleomycin. Anthracycline में है डॉक्सोरुबिसिन, एपिरुबिसिन, डोनोरुबिसिन और मिटोजेंट्रोन्स। एम फेज में विंका अल्कलॉइड में विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन, विनो, विनोरोलेबिन, टैक्सिन में पेसिलिटैक्सिन और डोसिटॉक्सिन, मिटोमाइसिन में है डैक्टिनोमाइसिन और कैम्पटोथेसिन ड्रग्स आ जाएंगे। तो ये सेल साइकिल स्पेसिफिक कौन है, उसमें जी वन पे कौन है, एस फेज पर कौन है, जी टू फेज पे कौन है, एम फेज पे कौन है। आपने सेल साइकिल में पढ़ा होगा prophase, metaphase, anaphase, telophase, telophase यानी कि एम फेज में आते हैं। और आपने सेल साइकिल में यह भी पढ़ा होगा कि जी जीरो फेज जो रेस्टिंग फेज होता है, जी वन, एस, जी टू और एम फेज। एम फेज में आपने पढ़ा होगा जी वन, एम फेज में आपने पढ़ा होगा प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज क्या होते हैं, कॉज होते हैं। ठीक है, चलिए तो come to the next question. Sabin vaccine, Sabin vaccine is used for which of the following disease? Sabin vaccine किस डिजीज के लिए यूज किया जाता है? Sabin vaccine pertussis, cholera, polio, rabies. Sabin vaccine basically polio के लिए यूज किए जाते हैं, आई थिंक, है ना। किसके लिए यूज किए जाते हैं स्टूडेंट? पोलियो के लिए यूज किए जाते हैं, याद रखेंगे। डायरेक्ट याद रखना, क्वेश्चंस में बहुत ज्यादा लॉजिकल है नहीं यहाँ पर। डायरेक्ट यानी मैंने आपको बताया था कि कभी-कभी कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो हमें याद करने होते हैं और वो भी डायरेक्ट याद करने होते हैं, बहुत ज्यादा लॉजिकली नहीं सोचने होते हैं। So here option C that is the polio vaccine क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसको हम सेबिन वैक्सीन कहते हैं। तो oral polio virus vaccine that is the Sabin vaccine is a live vaccine virus available in 10 ml and 50 ml vials. Each dose is 2 drops, drop directly into the mouth. OPV is the vaccine of choice for the active immunization of children. Children के अंदर में बेसिकली पोलियो वायरस के अगेंस्ट में एक इम्यूनाइजेशन एंटीबॉडी के फॉर्मेशन के लिए ये क्या किए जाते हैं, दिए जाते हैं।
Come to the next, the following serotonin 5-HT है ना, the following serotonin receptor is not a G protein coupled receptor. अब देखिए 5-HT में आपने पढ़ा होगा टोटल 4 रिसेप्टर होते हैं, five H T one, five H T one पढ़ा होगा, five H T one, five H T two, five H T three, five H T four to seven. अब इसमें से सुनिए फाइव एच टी थ्री जो होते हैं ना, ये ligand gated ion channel receptor होते हैं। बाकी सब क्या होते हैं? जीपीसीआर। बाकी सब क्या होते हैं भाई? जीपीसीआर होते हैं, यानी जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर होते हैं। अब क्वेश्चन सॉल्व हो गया होगा। तो द फॉलोइंग सेरोटोनिन यानी five H T receptor is not a GPCR, यानी जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर इनमें से कौन नहीं है? तो फाइव एच टी थ्री ना, फाइव एच टी थ्री क्या है? तो sir five H T three ligand gated ion channel receptor है, क्योंकि फाइव एच टी वन भी जीपीसीआर है, ये भी जीपीसीआर है, ये भी जीपीसीआर है, ये भी जीपीसीआर है, सबके सब जीपीसीआर है, यानी जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर है, एक्सेप्ट देन फाइव एच टी थ्री जो ligand gated ion channel receptors हैं। ठीक है, क्लियर। तो ऑप्शन सी यहां पर क्या हो जाएगा स्टूडेंट? करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। तो क्या कह रहा है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन में? तो histamine produce its effect by the acting histaminic receptor. Four type of H one to H four, H one, H two, H three, H four histamine के रिसेप्टर हैं, सबके सब जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर है, याद रखेंगे। All histaminergic receptor are G protein couple receptor, सारे के सारे हिस्टामिन वाले जो रिसेप्टर होते हैं स्टूडेंट वो जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर होते हैं। Five H T receptor four type होते हैं, five H T receptor five H T one, five H T two, five H T four to seven GPCR होते हैं, और फाइव एच टी थ्री क्या होते हैं? Ligand gated ion channel receptors होते हैं, जो सोडियम और पोटेशियम आयंस के मूवमेंट के थ्रू क्या करते हैं, अपना एक्शन प्रोड्यूस करते हैं। तो याद रखेंगे all histamine, histaminergic receptor are GPCR, जितने भी हिस्टामिन के रिसेप्टर होते हैं सब के सब जीपीसीआर होते हैं, यानी जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर होते हैं, एक्सेप्ट देन, एक्सेप्ट देन आपको याद रखना है सेरोटोनिन। क्लियर, जो आपके क्या होते हैं जी, ligand gated ion channel receptor. Serotonin में भी केवल फाइव एच टी थ्री जो होते हैं, आ, जो होते हैं वो क्या होते हैं, ligand gated ion channel receptor होते हैं, बाकी सारे सेरोटोनिन भी जीपीसीआर होते हैं, यानी जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर होते हैं। Come to the next question, which of the following is first generation H one antagonist? अच्छा, first generation H one blocker drug पूछा जा रहा है ना, एच वन एंटागोनिस्ट पूछा जा रहा है। इथ-, ethanolamines, phenothiazine, ethylene diamines, all of the above. First generation H one antagonist पूछा जा रहा है, आपका आंसर हो जाएगा all of the above. Ethanolamines भी है, फिनोथायाजीन्स भी है, इथाइलिन डाइअमीन्स भी इसमें आएंगे। तो which of the following is first generation H one antagonist? So आपका आंसर हो जाएगा जी ऑल ऑफ द एबव, सारे के सारे एच वन ब्लॉकर ड्रग हैं, H one blocker first generation drug है।
तो first generation H one antagonist क्या, cross the blood brain barrier, produce drowsiness, blood brain barrier को क्रॉस करता है। इथायोनालामाइन, डाइफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड, डाइफेनहाइड्रिनेट है। इथाइल डाइमिन्स में पायरिलामीन मेलिएट है, ट्राइप्लेमिन्स, अ, हाइड्रोक्लोराइड है। अल्काइलामीन्स में क्लोरफेनिरामीन्स मैलिएट, ब्रोमोहेन-, ब्रोमोफेनिरामीन मैलिएट, पाइपरेजिन्स में साइक्लिजिन हाइड्रोक्लोराइड, मैक्लिजिन हाइड्रोक्लोराइड, पिपरिडीन्स में है सिप्रोहेप्टाडिन हाइड्रोक्लोराइड, फिनोथायाजिन्स में प्रोमेथाजिन हाइड्रोक्लोराइड, ट्राइसाइक्लिक डाइबेंजोक्स, अ, बेंजोक्सिपिन में है डॉक्सेपिन हाइड्रोक्लोराइड। ये ड्रग्स की क्लासिफिकेशन है जो आपको याद रखना है student. Come to the next question, anti fungal activity of flucytosine. Flucytosine की anti fungal activities because of anti fungal activity of flucytosine. Flucytosine की एंटी फंगल एक्टिविटीज किस कारण से होती है? एंटी फंगल एक्टिविटीज की पूछी जा रही है फ्लूसाइटोसिन की कि किस कारण से होती है। तो binding to ergosterol, conversion, uh, to five fluorouracil, flucytosine की पूछी जा रही है ना, हाँ, तो फ्लूसाइटोसिन की तो फाइव फ्लूयूरासिल में कन्वर्जन होने के कारण ही एंटी फंगल एक्टिविटीज है। इनहिबिशन ऑफ स्टेरॉल नहीं होगा, इनहिबिशन ऑफ एर्गोस्टेरॉल बायोसिंथेसिस नहीं होंगे, एर्गोस्टेरॉल से बाइंडिंग नहीं होगा, क्या होगा जी? तो ऑप्शन बी करेक्ट होंगे, conversion of, conversion to five fluorouracil, यानी फ्लूसाइटोसिन जो है वो कन्वर्ट हो जाता है फाइव फ्लूरोयूरासिल में। ये इनका क्या है जी, एंटी फंगल एक्टिविटी का कारण है। तो anti fungal activity of flucytosine क्या है भाई? तो conversion to five fluorouracil, clear, conversion to five fluorouracil, यानी कि option B here is the correct answer for this question, clear. तो flucytosine, flucytosine is pyrimidine antimetabolite. Flucytosine has supra additive action with the amphotericin B. Amphotericin B makes hole in cell membrane of fungus and flucytosine enter and inhibit the DNA synthesis. Flucytosine is given orally with the amphotericin B for the systemic infection. After uptake into fungal cell, converted into 5-fluorouracil and then 5-fluorodeoxyuric acid, which inhibit the thymidylate synthetase and interfere with the DNA synthesis. ये डीएनए के सिंथेसिस के साथ क्या करते हैं? इंटरफेयर करते हैं। Come to the, uh, question number 19. Which of the following drug act in both 30S and 50S ribosomal subunit? Protein synthesis inhibitor drugs पूछा जा रहा है जो थर्टी एस, अ, थर्टी एस और फिफ्टी एस दोनों यूनिट पे बाइंड करते हैं। Streptogramins, aminoglycoside, bacitracin, chloramphenicol. Protein synthesis antibiotics inhibitor drug की पूछी जा रही है बात जो दोनों, अ, राइबोसोम्स के दोनों सब यूनिट पे, चाहे वो थर्टी सब यूनिट हो, चाहे वो लार्ज सब यूनिट हो, फिफ्टी एस हो, दोनों पे बाइंड करते हो, वो ड्रग आपका क्या है जी, अमीनोग्लाइकोसाइड है स्टूडेंट। ये थर्टी एस और फिफ्टी एस दोनों सब यूनिट पे क्या करते हैं, बाइंड करते हैं। आपको ये पॉइंट क्या करना है यहाँ पर याद रखना है कि थर्टी एस और फिफ्टी एस दोनों पर ये क्या करते हैं, जाकर के बाइंड करते हैं। Come to the next question, यहाँ पर वही दिया गया है कि थर्टी एस पर भी बाइंड करते हैं।
थर्टी एस पे देखो अमीनोग्लाइकोसाइड भी बाइंड कर रहा है, याद रखेंगे कौन कौन से ड्रग है, तो थर्टी एस पे आपका अमीनोग्लाइकोसाइड टेट्रासाइक्लिन है ना, थर्टी एस पे बाइंड करेंगे। और स्ट्रेप्टोग्रामिन्स, क्लोरामफेनिकॉल, एरिथ्रोमाइसिन, लिंकोसामाइड, लिनेजोलाइड, ये फिफ्टी एस पे बाइंड करेंगे, ठीक है ना। Buy at thirty and sell to fifty, ऐसा करके याद कर सकते हैं। एट मतलब एमिनोग्लाइकोसाइड टेट्रासाइक्लिन थर्टी पे बाइंड करता है, और सेल यानी कि S C E double L cell यहाँ पर याद रखेंगे, यानी स्ट्रेप्टोग्रामिन्स, क्लोरामफेनिकॉल, एरिथ्रोमाइसिन, लिंकोसामाइड, लिनेजोलाइड, ये कहाँ पे बाइंड करते हैं, फिफ्टी एस पे बाइंड करते हैं, ठीक है ना। तो याद रखेंगे ये ड्रग्स आपको याद रखना है, ठीक है ना, कि कौन थर्टी एस पे बाइंड करेगा तो कौन फिफ्टी एस पे बाइंड करेगा, ठीक है। अब आज यानी आज वाली सीरीज का, आज की क्लास का आखिरी question, a sulfonamide derivatives inhibition of type T type calcium channel act by sulfonamide derivatives inhibition T type calcium channel, sulfonamide derivatives है, टी टाइप कैल्शियम चैनल को ब्लॉक करता है। कैसे एक्ट करेंगे तो कौन से हैं भाई, तो फ्लेवानामेट, जोनिसामाइड, टोपिरामाइड और इथोसक्सीमाइड। कौन से ड्रग होंगे जो T type of calcium channel block, calcium channel को ब्लॉक करेंगे और सल्फोनामाइड की प्रॉपर्टी है, तो यहां पर आपका हो जाएगा जी करेक्ट आंसर जोनिसामाइड, है ना। क्या हो जाएंगे स्टूडेंट, जोनिसामाइड यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे, याद रखेंगे। जोनिसामाइड के पास एंटी एपिलेप्टिक प्रॉपर्टी है, क्या है जी, एंटी एपिलेप्टिक प्रॉपर्टी है। बेसिकली एपिलेप्सी में यानी anti seizure drug, anti convulsion drug के रूप में यूज किया जाता है, और ये बेसिकली सल्फोनामाइड डेरिवेटिव ड्रग है। कैसे ड्रग है भाई, तो सल्फोनामाइड डेरिवेटिव्स ड्रग के के रूप में इनको क्या किया जाता है स्टूडेंट, कंसीडर किया जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कह रहा है कि प्रोलोंगेशन ऑफ सोडियम चैनल कौन कौन है, फेनिट जो सोडियम चैनल ब्लॉकर है वो phenytoin, carbamazepine, valproate, lamotrigine, topiramate, zonisamide, lacosamide, ये सब एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है। जो एक्साइटेटरी ग्लूटामिनर्जिक एक्शन साइनेप्स पे phenobarbitone, phenytoin, lamotrigine, topiramate, valproate, levetiracetam, lacosamide है। क्लोरीन चैनल को जो फैसिलिटेट करते हैं barbiturate, benzodiazepine, vigabatrin, valproate, gabapentin, tiagabine. T type of calcium channel को ब्लॉक करेंगे इथोसक्सीमाइड, वैल्प्रोएट और जोनिसामाइड। तो जोनिसामाइड क्या है भाई, तो सोडियम चैनल ब्लॉकर भी है, और जोनिसामाइड क्या है, T type of calcium channel blocker है। और यूज कहां पर होते हैं, तो ये सारे ड्रग्स जो है ना, ये जितने भी आप देख रहे हैं ना, ये सबके सब क्या है, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बेस पर यह ड्रग को रखा गया है कि सोडियम चैनल को कौन ब्लॉक करता है, कैल्शियम चैनल को कौन ब्लॉक करता है, क्लोरीन चैनल को फैसिलिटेट कौन करता है, गाबामिन के रिसेप्टर को ब्लॉक कौन करता है, यानी ट्रांसपोर्ट को कौन इनहिबिट करता है, इनके बेस पर यह क्लासिफिकेशन बनाई गई है, ठीक है। सो ये हमारा क्या हुआ स्टूडेंट, तो ये हमारा कंप्लीट हुआ जी। क्या कंप्लीट हुआ, तो पार्ट नाइन PHARMACOLOGY जिला परिषद जो एग्जामिनेशंस है उसमें टोटल हमने ट्वेंटी क्वेश्चंस को आज क्या किए हैं, सॉल्व किए हैं। नेक्स्ट क्लास में यानी कि नेक्स्ट पार्ट जो पार्ट टेन है PHARMACOLOGY का, उसको हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you everyone for watching GDC and supporting GDC. Thank you once again.